Hello students, welcome back to let's crack cuet. मैं general test mentor Varun Goel. Students, I hope आप सभी बहुत ज्यादा शानदार होंगे। ये वाली वीडियो सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, चाहे आप किसी भी लेवल के स्टूडेंट हो। अगर आपके अभी मॉक्स में बहुत अच्छे मार्क्स आ रहे हैं तो तब भी ये वाली वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे कि जो अभी सीरियस हुए हैं कि सर हम किस तरीके से पढ़ाई शुरू करें cuet 2023 की। 15 दिन बचे हैं और बहुत सारे बच्चे हैं कि जिनको डाउट है कि सर प्रिपरेशन कैसे करें। और बहुत ऐसी भी जनता है, मैक्सिमम जनता मैं उसे ये बोलूंगा, वो ये है कि सर उन्होंने प्रिपरेशन करनी शुरू कर दी थी, वो बहुत ज्यादा सतर्क थे अपनी cuet 2023 के लिए, लेकिन वो आज आखिरी के 15 दिन मैनेज नहीं कर पा रहे हैं। तो बच्चों मैं आप सभी को बताना चाहूंगा कि आपने कितनी भी मेहनत कर रखी हो और अगर आपने लास्ट 15 डेज अगर आपने नहीं मैनेज करी है सही से, तो जितने आप मार्क्स लाने के सक्षम हैं उतने मार्क्स नहीं लेके आ पा रहे होंगे। तो ये वाली वीडियो जरूर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा, अपने मैक्सिमम जनता तक पहुंचाइएगा और ये वाली वीडियो के अंदर आपको सच में बहुत ज्यादा फायदा मिलने वाला है। देखो final 15 days plan to crack CUET 2023। तो बच्चों जैसे आप सभी को पता है कि आपका एग्जामिनेशन 21 मई से स्टार्ट होने वाला है। तो यहां पे सबसे पहली चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर cuet 2023 अभी नहीं तो कभी नहीं। बिल्कुल सही सुना आपने। अगर बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं कि सर मैंने प्रिपरेशन शुरू नहीं करी। कल मेरी एक बच्चे से बात हो रही थी, वो बोल रहा था कि सर उसका थोड़ा सा कुछ हेल्थ इश्यू चल रहा है, वो बोल रहा है कि सर मेरी प्रिपरेशन इतनी अच्छे से नहीं हो रखी, मैंने ट्वेल्थ बहुत अच्छे से कर रखी है लेकिन मेरी अभी हेल्थ इशू है तो मैं उसको इतनी अच्छी तरीके से एम नहीं कर पा रहा हूं cuet 2023 के लिए। जो मैंने बात उसे कही थी यही बात मैं आप सभी को कहूंगा, वो ये है कि आपको क्या पता कि आपका 21 मई को ही पेपर होगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनके 31 मई को पेपर हो और बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे कि you never know कि जब आपका जो अभी रिजर्व डेट्स भी हैं जून में, उनमें आपका पेपर हो रहा, 10 जून को अगर आपका पेपर हो रहा, तो सोचिएगा कि अभी भी आपके पास एक महीने के करीब बचा है। तो अभी आपकी डेट्स रिलीज नहीं हुई हैं, तो आपको ये समय बिल्कुल अपने आप को झोंक देना है, इस तरीके से झोंकना है कि हमारे को कुछ नहीं पता, cuet 2023 तो मुझे निकाल के ही रहना है, ठीक है। तो इस चीज को मत सोचो कि 21 तारीख को पेपर होगा, 21 तारीख को पेपर होगा। हाँ, बहुत सारे बच्चों का 21 तारीख को पेपर होगा, लेकिन तुम्हें नहीं पता कि तुम्हारा पेपर 21 तारीख को होगा। और 21 तारीख को भी पेपर है तो उसके लिए भी मैं Strategy लेके आया हूं कि किस तरीके से आपको प्रिपेयर करना है। 10 दिन का हम टाइम लेके चल रहे हैं, 10 से 12 दिन हमारे पास बचे हैं। और लेकिन जो बच्चों का पेपर 31 मई को होगा या फिर रिजर्व डेट्स को होगा, तो वो बच्चे तो सबसे ज्यादा अच्छे मार्क्स लेके आ रहे होंगे, राइट। तो शुरू करते हैं। तो मैंने क्या बोला, अभी नहीं तो कभी नहीं, क्योंकि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज मैं ये बोलूंगा कि अभी आपने बोर्ड्स एक महीना पहले ही दिया है, राइट। तो आपको बहुत सारी चीजें ऐसी होंगी जो बिल्कुल एग्जैक्टली याद होंगी, बहुत आप सिलेबस को आप टच में है, सिलेबस के टच में है, बहुत अच्छी तरीके से प्रिपरेशन करी थी आपने बोर्ड्स के लिए। तो अभी आपको cuet के लिए बस और बस एमसीक्यूज की प्रिपरेशन करनी है। मैं ऐसा आ, समझ रहा हूं इस लेक्चर के थ्रू कि आपने एक इंग्लिश लैंग्वेज लिया है, 3 डोमेन्स लिए और जनरल टेस्ट लिया, तो मैं उसके लिए ओवरऑल आपको Strategy बताने वाला हूं कि एक लैंग्वेज, 3 डोमेन्स और एक जनरल टेस्ट किस तरीके से प्रिपेयर करेंगे। तो डोमेन्स के लिए सिर्फ और सिर्फ आपको अभी एमसीक्यूज लगाने शुरू कर दो, अभी आप थ्योरी बिल्कुल मत पढ़ाओ, ठीक है। बिल्कुल थ्योरी के पीछे मत भागो कि सर थ्योरी पढ़ना शुरू करेंगे, ये करेंगे वो करेंगे। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज, सबसे पहला करो रैपिड रिवीजन।
जैसे कि आप लोग अभी क्लास ट्वेल्थ के अंदर पास आउट हो गए हैं, उसकी प्रिपरेशन आपने अच्छी कर ली थी, तो अभी रैपिड रिवीजन करो। उसके जितने भी, जैसे आपसे पहले वाले बैच के 2022 बैच के आपको पता होगा कि एमसीक्यूज के बोर्ड्स भी हुए थे, तो आपके पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी होंगे एमसीक्यूज के, तो एमसीक्यूज लगाने शुरू करो। चैप्टर पढ़ो एमसीक्यूज लगाओ, चैप्टर पढ़ो एमसीक्यूज लगाओ, चैप्टर पढ़ो एमसीक्यूज लगाओ। एमसीक्यूज जितने लगा सकते हो उतने ज्यादा आप लोग एमसीक्यूज लगाइएगा। मेक शॉर्ट नोट्स, जैसे कि किसी आप टीचर से, किसी मेंटर से आप पढ़ाई कर रहे हैं तो उनके जो आप लेक्चर्स देखते हो, जैसे कि दो, एक घंटे का लेक्चर, आधे घंटे का लेक्चर, तो उनके शॉर्ट नोट्स बनाओ, वर्ड टू वर्ड कॉपी मत करो। अभी टाइम नहीं है आपके पास शॉर्ट नोट्स बनाने का। जैसे कि मैथ्स है तो मैथ्स के फॉर्मुलेज आपको लगाने होते हैं, केमिस्ट्री में आपको कुछ कुछ इक्वेशन लिखनी होती है, फिजिक्स में आपको फॉर्मुलेज याद रखे, रखना शुरू करें। और जैसे कि इंग्लिश है तो इंग्लिश के कुछ कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स लिखो, हर एक चीज हैंड रिटन मत लिखना शुरू कर दो, वोकैबुलरी हैंड रिटन मत लिखना शुरू कर दो कि 200 वर्ड्स आपने हैंड रिटन लिखने कर दिए, बिल्कुल भी टाइम नहीं है। बिल्कुल शॉर्ट नोट्स बनाओ, क्लिप्स बनाओ और उसको रिवाइज करते रहो, उसे रिवाइज करते रहो। प्रैक्टिस पीवाईक्यूज, जैसे कि मैंने इस लेक्चर के स्टार्टिंग में बोला, पीवाईक्यूज को बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करो। सर पीवाईक्यूज नहीं मिल रहे, सबसे अच्छी और सबसे रेलेवेंट मैंने इंफॉर्मेशन आपको दे दी है। 2022 के अंदर आप सभी के सीनियर्स का बोर्ड्स भी आपके एमसीक्यूज टाइप क्वेश्चंस में हुआ था, तो एमसीक्यूज को प्रैक्टिस करो जो बोर्ड्स में आए थे, राइट। लास्ट ईयर के आपको CUET के एग्जामिनेशंस मिल जाएंगे, CUET के आप एमसीक्यूज लगाने शुरू करो। सर साइंस वाला स्टूडेंट हूं, नीट और जेई के एमसीक्यूज लगा दूं, बिल्कुल गलती कर रहे हो। अगर ये चीज कर रहे हो आप नीट और जेई के एमसीक्यूज लगा रहे हो तो आपका इस साल तो पेपर नहीं निकलने वाला। अपने आप को और ज्यादा आप टेंशन में डाल दोगे और ज्यादा आप बहुत ज्यादा एंशियस हो जाओगे और नहीं कर पाओगे। नीट और जेई का पैटर्न अलग है, नीट और जेई का लेवल अलग है, आपको एमसीक्यूज बिल्कुल रेलेवेंट करना है। अगर आपके कोई मेंटरशिप किसी ना किसी से तो आप पढ़ी पढ़ ही रहे होंगे, तो उन्होंने जो आपको कंटेंट प्रोवाइड किया है उसी से ही डायरेक्टली पढ़ाई शुरू करो। हर दिन उनको पीवाईक्यूज को लगाओ, आप एमसीक्यूज को लगाओ, और एमसीक्यूज पे कॉन्सेप्ट वाइज गेम खेलना है। जैसे मैंने यहाँ पे भी लिखा है, चैप्टर वाइज करना है आपको, और कॉन्सेप्ट पे ध्यान ज्यादा दो, कॉन्सेप्ट पे ध्यान ज्यादा दो। जैसे कि आपका कोई थ्योरी चैप्टर है, जैसे कि कोई न्यूमेरिकल आपके सब्जेक्ट होते हैं, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथ्स है, क्वांट है, रीजनिंग है, तो इनमें आप सभी को कॉन्सेप्ट पे गेम खेलना है, ठीक है। और अगर आप जैसे ह्यूमैनिटीज के स्टूडेंट्स हैं तो ह्यूमैनिटीज को आपको डेट्स को याद रखना है, ठीक है, आपको इवेंट्स को याद रखना है कि ये इवेंट इस तारीख को हुआ था, आपको क्रोनोलॉजी को याद रखना है कि ये वाली इसके बाद ये इवेंट हुआ था, इसके बाद ये इवेंट हुआ था, इसके बाद ये इवेंट हुआ था। ज्योग्राफी में भी आपको फैक्ट्स याद रखना है, बेसिकली कॉन्सेप्ट्स। और जैसे आपके आर्ट्स वाले स्टूडेंट्स हैं तो फैक्ट्स याद रखो, कॉमर्स वाले बच्चे भी आपके कॉन्सेप्ट याद रखेंगे, इकोनॉमिक्स में आप कॉन्सेप्ट्स याद रखो, छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स याद रखो, आपको शॉर्ट नोट्स बनाने हैं उसके। हर एक स्टूडेंट को मैं केटर करने की कोशिश कर रहा हूं, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से आप हो, ठीक है। तो इसके बाद मैं बात कर रहा हूं प्रैक्टिस पीवाईक्यूज के साथ आपको एमसीक्यूज भी लगाने हैं, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है।
एमसीक्यूज भी लगाने हैं और आपको क्विजेस लगाने हैं, मॉक्स, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है बालको, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और मैं कह रहा हूं 90% जनता इसको बिल्कुल गलत तरीके से कर रही होगी। पहली चीज तो बहुत ही कम बच्चे अभी तक मॉक्स और क्विजेस पे पहुंचे होंगे, और अगर जो पहुंच भी गए होंगे तो इसको सबसे गलत तरीके से आप लोग कर रहे होंगे। अब मैं बताता हूं इसको किस तरीके से करना है। आपको सबसे पहले तो ना रोज बैठ के क्विजेस लगाने शुरू करने हैं, डेली बेसिस पे क्विजेस लगाने शुरू करने हैं, मॉक्स लगाने शुरू करने हैं। 40 अपनी सिटिंग बनानी शुरू करो डेढ़ घंटे की, दो घंटे की, कि एक गो में अगर आप डेढ़ घंटा अगर आपको बैठना पड़ जाए, दो घंटे आपको बैठने पड़ जाए, लगातार आपके पेपर्स हो जाएं, तो आप लोग वहां पे बिना थके, बिना थके बिल्कुल माइंडफुली क्वेश्चंस को कर रहे होंगे, राइट। क्विजेस, ये सारी चीजें क्विजेस से शुरू होंगी। पांच पांच क्वेश्चंस के क्विजेस लगा लिए, तीन दस दस क्वेश्चंस के क्विजेस लगा लिए, बीस बीस क्वेश्चंस के क्विजेस लगा लिए, फिर उसके बाद चालीस क्वेश्चन पे पहुंचो, फिर उसके बाद पैंतालीस क्वेश्चन पे पहुंचो। तो इस तरीके से आप अपने लेवल बढ़ाओ और अपना सेटिंग को बढ़ाओ। एक चीज ये हो गई क्विजेस एंड मॉक्स के थ्रू। अब मैं सेकेंडली आपको बताना चाहूंगा कि जब आप क्विजेस और मॉक्स लगाते हो, पेपर दे दिया, पढ़ाई कर लिया आपने, थ्योरी पढ़ ली थी, शॉर्ट नोट्स पढ़ लिए, रिवीजन कर लिया, फिर आप आए मॉक्स के ऊपर। अब मॉक्स के ऊपर अगर आप आ रहे हो, मैं यहां पे कहता हूं मॉक्स लेट से आपने मॉक दिया है, लेट से आपने मॉक दिया है 45 मिनट्स का, ठीक है, आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए 40 क्वेश्चंस। अब 40 क्वेश्चंस में से आपके क्वेश्चन सही हो गए कितने, 40 क्वेश्चंस में से आपके क्वेश्चन सही हो गए, आपके 20 क्वेश्चन सही हो गए, तो 20 क्वेश्चंस करेक्ट है, आपके 10 क्वेश्चंस आपने बिल्कुल छोड़ ही दिए, ठीक है, नहीं आया, नॉट अटेम्प्टेड, नॉट अटेम्प्टेड, और आपने 40 क्वेश्चंस में से 40 क्वेश्चन अटेम्प्ट करी है और 10 क्वेश्चंस आपके रॉन्ग हो गए, ठीक है, 10 क्वेश्चंस आपके रॉन्ग हो गए। आपको अब एनालाइज करना, एनालिसिस करना इसका सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है ये। और जो ये चीज बच्चा कर लेगा ना, ट्रस्ट ट्रस्ट मी, अभी 10 दिन के अंदर भी ना यहाँ पे वो उम्दा प्रैक्टिस करके आ रहा होगा, उम्दा मार्क्स लेके आ रहा होगा। देखो ये जो 10 क्वेश्चन तुमने सही किए हैं ना, उसको ना सिर्फ और सिर्फ 10 मिनट के अंदर देख लो कि तुमने 10 क्वेश्चन जो सही किए हैं उसके कॉन्सेप्ट्स क्या थे, एक बार रिवीजन कर लो वहीं पे, मॉक्स के ही रिवीजन कर लो एक बार में, ठीक है। क्या गलती, अगर इस क्वेश्चन को, अगर जैसे मैथ्स का क्वेश्चन है, इसको तुमने अटेम्प्ट इस तरीके से किया था, क्या उसका कोई तुम्हारे मेंटर ने कोई शॉर्ट ट्रिक बताई थी, क्या कोई शॉर्ट लॉजिक बताया था? सही क्वेश्चन का भी बोल रहा हूं मैं, कई शॉर्ट ट्रिक बताई थी, क्या उस क्वेश्चन में तुमने ज्यादा टाइम तो नहीं वेस्ट कर दिया? सिर्फ और सिर्फ सही क्वेश्चन में ये देखना है तुम्हारे को, ज्यादा टाइम तो नहीं वेस्ट कर दिया। करेक्ट क्वेश्चंस के लिए मैं लिख देता हूं, करेक्ट क्वेश्चंस के लिए आपको यहां पे टाइम मैनेजमेंट करना है, ठीक है, टाइम मैनेजमेंट करना है कि टाइम मैनेजमेंट की आपने सही तो कर दिया लेकिन विद इन टाइम लिमिट किया कि नहीं किया, उसके शॉर्ट ट्रिक्स आपको पता है कि नहीं पता है, उसके कॉन्सेप्ट आपके शॉर्ट नोट्स में लिखे हैं कि नहीं लिखे हैं, तो इस तरीके से आपको कर दिया जो करेक्ट क्वेश्चन हो गया। जो नॉट अटेम्प्टेड क्वेश्चंस थे उसके आप बनाओ, बिल्कुल नॉट अटेम्प्टेड क्वेश्चंस के यहां पे लिख देता हूं, नॉट अटेम्प्टेड क्वेश्चंस के आप बनाएंगे एक short notes, not attempted questions के आप बनाएंगे एक शॉर्ट नोट्स, राइट।
शॉर्ट नोट्स बनाएंगे, अपनी छोटी सी कॉपी बनाएंगे, उसके अंदर क्वेश्चन आंसर्स एमसीक्यूज डायरेक्टली होंगे तुम्हारे पास, एमसीक्यूज डायरेक्ट होंगी। जो ये 10 क्वेश्चन तुमने अटेम्प्ट नहीं किए अपनी शॉर्ट कॉपी में बना दो, अपने जो नोट्स बनाओगे एक नई कॉपी ले लो, उसमें शॉर्ट नोट्स बना दो एमसीक्यूज के, क्वेश्चन आंसर, इस क्वेश्चन का ये आंसर, इस क्वेश्चन का ये आंसर, इस क्वेश्चन का ये आंसर, राइट। और जो रॉन्ग क्वेश्चन है, जो रॉन्ग क्वेश्चन है, रॉन्ग क्वेश्चन के अंदर आप दो चीजें करोगे, एक तो उसका करेक्ट आंसर लिखोगे क्वेश्चन और आंसर का, है ना। जैसे कि आपने क्वेश्चन किया कि कोई एक क्वेश्चन था कि लेट से करंट अफेयर्स का क्वेश्चन बता देता हूं, या फिर मैं स्टैटिक जीके का कि बैटल ऑफ प्लासी कहां, कौन से साल में हुई थी, एग्जांपल लेके बता रहा हूं। आपको लगा कि फलाने ईयर में होते, लेट से 1857 में हुई थी, एग्जांपल बोल रहा हूं मैं, 1857 में हुई थी बैटल ऑफ प्लासी, आपको ऐसा लगा लेकिन वो आंसर गलत था। तो आप पहले के लिखोगे बैटल ऑफ प्लासी का करेक्ट ईयर कौन सा है, करेक्ट ईयर लिखोगे। और जो तुम्हारे को लगा था 1857, 1857 क्यों लगा था, क्योंकि तुमने कहीं ना कहीं पढ़ाई कर रखी होगी, तो 1857 में बेसिकली हुआ क्या था, तो उसका आंसर लिखोगे। बेसिकली दो नोट्स आप यहां पर बना रहे होंगे। समझ में आई बात? फिर से रिवाइज करा रहा हूं, क्या बोल रहा हूं मैं, करेक्ट आंसर को आप क्या करोगे मॉक टेस्ट के अंदर, करेक्ट आंसर को टाइम मैनेजमेंट देखोगे कि सही समय पे तुम वो टाइम मैनेज कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो, उस क्वेश्चन को आंसर तो सही कर रहे हो लेकिन विद इन टाइम लिमिट कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो, उसकी कोई शॉर्ट ट्रिक है कि नहीं है। नॉट अटेम्प्टेड क्वेश्चंस के क्वेश्चन लिखो आंसर लिखो, क्वेश्चन लिखो आंसर लिखो। जो गलत कर दिया, अटेम्प्ट करके भी गलत हो गया, वो माइनस सिक्स है, वो बहुत बड़ा कल्प्रिट है, रॉन्ग आंसर माइनस सिक्स के लेके जाएगा तुम्हारे को, तो माइनस फाइव पे जा रहा है और माइनस वन और लेके जा रहा है, तो इसको, इसके ऊपर थोड़ी मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी। करेक्ट आंसर तो लिखोगे ही लिखोगे, लेकिन जो तुमने आंसर, जो, जो तुमने ऑप्शन गलत मार्क किया था तो उसका सही आंसर क्या होने वाला है। तो इस तरीके से तुम्हारे पास जो नोट्स बन जाएंगे ना, कम से कम तुम एटलीस्ट जिसका 21 तारीख को भी पेपर है, जिसका 21 तारीख को भी पेपर है ना, मैं कहता हूं एटलीस्ट, एटलीस्ट तुम्हारे को, एटलीस्ट तुम्हारे को 20 मॉक्स देने हैं। इस तरीके से पढ़ाई शुरू कर दो भाई लोगों, ठीक है। मैं विश्वास मान रहा हूं और make notes of out of it, make notes of mock, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तुम्हारे घर में कोई कितना भी बड़ा एग्जामिनेशन दे के बैठा होगा ना, ये चीज उनसे वेरीफाई करा लेना। अगर ये तरीके से तुमने मॉक्स देने शुरू कर दिए, मॉक्स लगाने शुरू कर दिए, मॉक्स को एनालाइज करना शुरू कर दिया ना, इन 10 दिनों में भी तुम फोड़ के आ जाओगे। इस चीज की गारंटी मैं दे रहा हूं, इस चीज की गारंटी मैं दे रहा हूं। इस तरीके से इसका चाहे स्क्रीनशॉट ले लो इस पेज का, इसको रिवाइंड कर करके देखते रहना मैंने क्या बताया आपको, करेक्ट आंसर्स के किस तरीके से नोट्स बनाने हैं, आपके नॉन अटेम्प्टेड के किस तरीके से नोट्स बनाने हैं, रॉन्ग आंसर के किस तरीके से नोट बनाने हैं, राइट। तो इसके बाद अब मैं बात करने वाला हूं, इसके बाद आप 21 तारीख वालों को तो एटलीस्ट 20 मॉक्स हैं, और जिनका 31 में या फिर मोस्ट प्रोबेबली अगर ऐसा हो, होएगा तो, क्योंकि अभी तक कुछ नोटिफिकेशन इसका आउट नहीं है, जून में अगर किसी का पेपर है तो उनको तो ऑब्वियसली 40 से 50 मॉक्स लगाना है, ठीक है, लिटरली बता रहा हूं।
लिख के दे रहा हूं, चीज की गारंटी दे रहा हूं कि तुम्हारे नोट से ही तुम्हारा क्वेश्चन पेपर बन रहा होगा, इतनी गारंटी मैं दे रहा हूं अगर तुमने तसल्ली से मन से क्वेश्चंस को लगाना शुरू कर दिया और नोट्स बनाने शुरू कर दिए तो, ठीक है। अब इसके बाद यही है सारी चीजें। और अब मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं, और तो कोई चीज हमारी छूटी नहीं है, राइट। मॉक्स लगा दिया आपने और आपको इसी तरीके से चीजें करनी है, राइट। तो आप सभी के लिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, हर एक स्टूडेंट के साथ शेयर करो। आपको कोई भी डाउट हो, आपका कमेंट बॉक्स पूरा है, कमेंट बॉक्स के अंदर हर एक चीज बताओ। मैं हर एक वीडियो को बनाने की कोशिश करूंगा, छोटे से छोटे कमेंट बॉक्स को, कमेंट में जो भी कमेंट बॉक्स आए, जो भी कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट्स आएंगे उन पे मैं वीडियोस बनाने की कोशिश करूंगा और आपके जितने भी डाउट्स हैं उनको हल करने की कोशिश करूंगा। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये समय लास्ट है, बिल्कुल पंद्रह दिन बचे हैं, पंद्रह दिन में सही में ये मेक और ब्रेक है, ठीक है। ट्रस्ट मी एज अ बड़ा भाई, एज अ एल्डर ब्रदर आप मुझे मान सकते हो। मैं रेगुलरली स्टूडेंट्स को मेंटर करता रहता हूं, उनको मैं बताता रहता हूं कि मॉक्स किस तरीके से देने हैं, किस तरीके से प्रिपरेशन करनी है, ठीक है। बहुत ही क्रूशल टाइम है, पंद्रह दिन दस दिन आपको लग जाना है। आपको ये नहीं देखना है मैं बारह घंटे पढ़ लिया, मैं आठ घंटे पढ़ लिया, मैं चार घंटे पढ़ लिया। ट्रस्ट मी, अगर एक बार अच्छे कॉलेज में घुस गए ना तो तुम्हारी जिंदगी बन जाएगी। ये दस दिन तुम्हें याद भी नहीं होंगे कि कितने मैंने वहां पे कितने घंटे पढ़ाई करी थी मैंने। और लेकिन वो जो आगे आने वाले तीस तीन साल हैं, जो उसके बाद तुम्हारे चालीस साल बनने वाले हैं, वो मैक्स बहुत ही बहुत ही ज्यादा शानदार होने वाले हैं। तो यही सारी चीजें हैं, ये दस दिन और आप लोगों के आगे आने वाले चालीस साल बहुत ज्यादा शानदार हो जाएंगे फॉर श्योर, राइट। तो ये सारी चीजें आप लोग कमेंट बॉक्स आपके पास है, आप कमेंट बॉक्स के अंदर सारे के सारे डाउट्स लिखें, मैं आपके लिए वीडियोस बनाऊंगा। आपको अगर जो भी हो पाएगा मैं इंडिविजुअली कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट का रिप्लाई भी करने की पूरी पूरी कोशिश करता हूं। बहुत सारे स्टूडेंट्स को मैं कमेंट के थ्रू रिप्लाई भी करता हूं। आपके जो भी डाउट्स हैं यहाँ पे छोड़ दो, सारे के सारे डाउट्स हमारे हैं। अगर इस चैनल के ऊपर पहली बार आए हो, डू सब्सक्राइब दिस चैनल. अगर आपको जनरल टेस्ट में कोई दिक्कत है तो please follow me on this YouTube channel. मैं यहाँ पर रेगुलरली सेशंस लेके आता रहता हूँ। आपको एक वन ए वन जो कंटेंट है ना उसको मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ। आप मेरी प्रीवियस वीडियोस जाके देख सकते हो, कमेंट बॉक्स जाके देख सकते हो, वहां पे बच्चों ने कितना ज्यादा सराहा रखा है उन वीडियोस को। So that's all for today in this session students. I hope आप सभी के लिए बहुत ज्यादा चीजें अच्छी मैं इंपॉर्टेंट लेके आया हूँ और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और अगर कोई आपका जूनियर है और वो अभी प्रिपरेशन करना चाहता है क्लास ट्वेल्थ के साथ CUET की, तो अभी Unacademy के ऊपर आपका बहुत ज्यादा एक साल का कोर्स सिर्फ और सिर्फ बहुत ही नॉमिनल प्राइस में चल रहा है, फोर्टीन थाउजेंड रुपीज में। अगर आप कोड लगाएंगे CUETLIVE, तो CUET live कोड पे आपको ट्वेंटी परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। एंड एक और कोर्स चल रहा है, इसमें कॉम्बिनेशन है आपका CUET का कॉम्बिनेशन, इसमें एट थाउजेंड। अगर आप CUET CUET ही लेंगे एंड अगर आप इंडिविजुअल इंडिविजुअली लेंगे तो ये बहुत ज्यादा कॉम्पिटेटिव प्राइस पे आपको मिल रहा है। CUET live अगर आपका कोड लगाएंगे you will get the maximum discount, right. And ये जून मिड में शुरू होंगे, अभी कोर्सेज अभी शुरू नहीं हो रहे, लेकिन यस कि अगर आपका कोई जूनियर है और आपका कोई भाई बहन है, अगर आपको चाहते हैं कि आप उन्हें वो अभी से ही पढ़ना शुरू करें, जो आपने गलतियां कर दी वो नहीं करें, तो obviously this is the right time. जो जून मिड से हम शुरू करने वाले हैं बैचेस, तो वहां पे आप CUET live कोड लगा के आप कोर्सेज को अवेल कर रहे होंगे। So that's all for today in this session students. आप होप आप सभी के लिए मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीजें लेके आया हूँ। And bye bye, take care, God bless you.